तो देखिए G-20 summit का दूसरा दिन आज है। Rajghat पहुँचे हैं वर्ल्ड लीडर्स। महात्मा गांधी की समाधि पर पुष्पांजलि अर्पित करेंगे विदेशी मेहमान। बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना Rajghat पहुँची। इससे पहले आपको तस्वीरें भी दिखाई थी। प्रधानमंत्री मोदी ने शेख हसीना का स्वागत किया। मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतह अल सीसी Rajghat पहुँचे। मॉरिशस के प्रधानमंत्री भी पहुँचे। नीदरलैंड के पीएम मार्क रट पहुँचे Rajghat. WHO के महानिदेशक टेड्रोस अदनोम भी Rajghat पहुँचे। वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष अजय बंगा भी Rajghat पहुँचे और आपने देखा किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी का स्वागत किया। बापू को श्रद्धांजलि अर्पित करने के साथ ही दिन की शुरुआत होगी और फिर जो तीसरा सेशन है उसका आरंभ होगा। फिलहाल ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से Rajghat पहुँचने का सिलसिला विदेशी मेहमानों का शुरू हो चुका है और वहाँ पर विदेशी मेहमान पहुँच भी चुके हैं। प्रधानमंत्री की मौजूदगी भी है और कई कैमरों की नजर से आपको ये तस्वीरें दिखा रहे हैं। बारह तस्वीर आपके सामने। हालाँकि कुल मिलाकर G-20 summit में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पंद्रह राष्ट्र अध्यक्षों के साथ द्विपक्षीय वार्ता है, जिनमें से दो दौर की वार्ता हो चुकी है। कल भी कई राष्ट्राध्यक्षों के साथ प्रधानमंत्री की द्विपक्षीय वार्ता हुई, लेकिन आज की सुबह की तस्वीर आपसे थोड़ी देर पहले की तस्वीर है। Rajghat पहुँचने का सिलसिला विदेशी मेहमानों का शुरू हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शॉल ओढ़ाकर सभी को रिसीव किया। साथ ही साथ पीएम मोदी ने सभी नेताओं को Rajghat के बारे में जानकारी भी दी। इसके बाद आपको बताएँ कि यहाँ बापू को श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद सभी जो विदेशी मेहमान हैं वो Bharat Mandapam के लीडर्स लाउंज में लौटेंगे और फिर वन फ्यूचर फॉर आखिरी सेशन होगा। सबसे आखिर में नई दिल्ली डिक्लेरेशन जारी होगा। एक कॉमन नई दिल्ली डिक्लेरेशन जारी होगा। समिट के पहले कई दिन मुद्दों पर चर्चा की गई है, जिसमें रूस यूक्रेन जंग के बाद G-20 का पहला साझा घोषणा पत्र भी सामने आया। इसके अलावा भारत, यूरोप और मिडिल ईस्ट के बीच बेहद अहम इकोनॉमिक कॉरिडोर को लेकर डील हुई है, जो कि ऐतिहासिक है। हालाँकि कल शाम को राष्ट्रपति की तरफ से डिनर भी होस्ट किया गया, जिसमें विदेशी मेहमान शामिल हुए। हालाँकि खास वो भी रहा कई विदेशी मेहमान जो कि भारत के पारंपरिक लिबास में नजर आए थे। फिलहाल ये अब से थोड़ी देर पहले की तस्वीर है। प्रधानमंत्री ने सभी विदेशी मेहमानों को Rajghat पर रिसीव किया और बापू को श्रद्धांजलि विदेशी मेहमान देंगे और यहाँ से एक बार फिर से Bharat Mandapam के लीडर्स लाउंज में ये सभी लौटेंगे और फिर सेशन की शुरुआत हो जाएगी। हालाँकि सबसे आखिरी में नई दिल्ली डिक्लेरेशन जारी होने वाला है। आज ही समापन होगा G-20 का और भारत अध्यक्षता ब्राजील को सौंप देगा। लेकिन बेहद अहम जो डील हुई है, हालाँकि एमओयू भी हस्ताक्षर किए गए हैं कल। G-20 सम्मेलन के पहले ही दिन भारत ने तीन बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। पहली जो रही वो India Middle East Europe economic corridor deal हुई। दूसरी की अगर बात की जाए तो नई दिल्ली घोषणा पत्र पर सर्वसम्मति बन गई है और इसको एक बड़ी जीत प्रधानमंत्री की तरफ से कल बताया भी गया था। उन्होंने कहा था ये पूरी टीम की मेहनत है, हमारे शेरपा की मेहनत है, जिसकी वजह से जो कॉमन घोषणा पत्र है उस पर सौ फीसदी हर एक राष्ट्र अध्यक्ष ने सहमति जता दी। हालाँकि इस दौरान पीएम मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन, सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सलमान और ईयू के नेताओं के साथ इस मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर डील पर एमओयू भी किया कल और इस नए कॉरिडोर को चीन की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव यानी बीआरआई का विकल्प माना जा रहा है। इसमें भारत मिडिल ईस्ट समुद्री मार्ग से जुड़ेंगे और कॉरिडोर के साथ साथ तेल, गैस पाइपलाइन और ऑप्टिकल फाइबर लाइन भी डाली जाएगी। इससे एशिया, अरब खाड़ी और यूरोप के बीच संपर्क बढ़ेगा। लेकिन आज वन फ्यूचर सत्र पर चर्चा होनी है। वन अर्थ में जलवायु परिवर्तन और साथ ही साथ वन फैमिली में कैसे वैश्विक स्तर पर उन देशों के मुद्दों पर चर्चा की जाए जो कि आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं, उनको कैसे, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं उनको कैसे ऊपर उठाया जाए, कैसे उनकी मदद की जाए। क्योंकि आपने सुना था वित्त मंत्री का कल का बयान, उन्होंने कहा कि कोई भी देश छूट ना जाए, हर एक देश को हमें शामिल करना है, हर एक देश के विषय में सोचना है और इसीलिए चर्चा उन मुद्दों पर होना बेहद जरूरी है। हालाँकि ये जो डील हुई है भारत को उनसे बड़े फायदे हुए हैं।
हालाँकि कॉरिडोर की अगर बात की जाए तो भारत अब यूरोप तक पहुँचने वाले दो बड़े कॉरिडोर में शामिल हो गया है। भारत पहले ही 7200 किलोमीटर के रूस Iran international north south transport corridor का हिस्सा है, लेकिन बड़े अवसर यह है कि नया कॉरिडोर देश को दक्षिण पूर्व एशिया से खाड़ी, पश्चिम एशिया और यूरोप तक कारोबार बढ़ाने में मदद करेगा। इससे लॉजिस्टिक्स और ट्रांसपोर्ट के क्षेत्र में बड़े अवसर खुलेंगे। लेकिन फिलहाल आपको Rajghat की तस्वीरें दिखा रहे हैं। श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए, बापू को नमन करने के लिए विदेशी मेहमान Rajghat पहुँचे हुए हैं। G-20 सम्मेलन का दूसरा दिन है और आखिरी दिन है। दूसरे दिन की शुरुआत बापू को नमन करने के साथ, उनको श्रद्धांजलि अर्पित करने के साथ हो रही है। हालाँकि जब विदेशी मेहमान Rajghat पहुँचे तो प्रधानमंत्री ने उन्हें रिसीव किया और रिसीव करने के साथ-साथ Rajghat के विषय में भी जानकारी दी गई। बापू जो कि राष्ट्रपिता हैं, जिन्होंने अहिंसा के पथ पर चलकर अहिंसा के लिए लोगों को प्रेरित किया कि हिंसा की कोई जगह नहीं है, लेकिन आप हर एक कार्य अहिंसा के पथ पर चलकर कर सकते हैं। सबको साथ लेकर चलना है। ये मैसेज आज तक भारत न केवल देश बल्कि पूरी दुनिया में देता है और यही वजह है कि इस बार की G-20 की थीम, क्योंकि भारत अध्यक्षता कर रहा है, इसलिए थीम भी वसुधैव कुटुंबकम रखी गई है, यानी one earth one family one future. अब वन फ्यूचर सत्र की बारी है और इस पर बेहद अहम चर्चा भी होने वाली है। और दिल्ली से आयुष मेरे सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका रुख करते हैं। आयुष, क्योंकि दो सत्र तो हमने देखे और बेहद अहम रहे हैं दोनों सत्र, उसके बाद जो चर्चा के बाद जो बयान सामने आए बेहद महत्वपूर्ण रहे। लेकिन अगर आज की बात की जाए आयुष, क्योंकि कई डील भी कल हुई हैं, लेकिन आज वन फ्यूचर सत्र पर चर्चा होनी है जो कि बेहद अहम रहने वाली है, क्योंकि बात केवल देश के भविष्य की नहीं है बल्कि दुनिया के भविष्य की है।
बिल्कुल दीपिका, और इस वक्त फिलहाल दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Rajghat पर मौजूद हैं। तमाम राष्ट्राध्यक्षों का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वागत किया है। राष्ट्रपति joe biden वहाँ पहुँचने वाले हैं। जैसे ही राष्ट्रपति joe biden वहाँ पहुँचेंगे, बापू को श्रद्धांजलि दी जाएगी और उसके बाद वहाँ भजन का एक छोटा सा कार्यक्रम रखा गया है, जहाँ तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष भजन सुनेंगे और उसके बाद ठीक वहाँ से Bharat Mandapam पर पहुँचेंगे, जिसका जिक्र आपने किया कि जो थर्ड सेशन है, वन फ्यूचर सेशन रखा गया है। और भारत की कोशिश भी यही है कि one earth one family one future का जो स्लोगन भारत की तरफ से वसुधैव कुटुंबकम का दिया गया, उसी पर भारत की कोशिश ये है कि क्लीन एनर्जी ग्रीन एनर्जी पर हम आगे बढ़ पाएं। युद्ध को लेकर भारत की तरफ से एक रुख यहां पर स्पष्ट किया गया कि भारत कभी भी युद्ध के पक्ष में नहीं रहा और महात्मा गांधी का वो संदेश भी कि अहिंसा और सत्याग्रह का रास्ता। तो भारत के लिए आज का दिन भी बेहद अहम वो होने वाला है। और साथ ही साथ दीपिका, ये भी जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो प्रेसिडेंसी है वो ब्राजील को सौंपेंगे। ब्राजील के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं लूला डिसिल्वा, उनको वो हथौड़ा सौंपेंगे। याद करिए पिछले साल जब इंडोनेशिया के बाली में भारत को प्रेसिडेंसी मिली थी नवंबर महीने में, तब जिस तरह से कार्यक्रम हुआ था उसी तरह से आज प्रधानमंत्री की तरफ से ब्राजील को प्रेसिडेंसी सौंपी जाएगी। लेकिन उससे पहले कुछ और द्विपक्षीय वार्ता होने की उम्मीद की जा रही है।
जी।
इससे पहले rishi sunak ब्रिटेन के पीएम के साथ भारत की द्विपक्षीय वार्ता हुई।
जी।
जापान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं फूमियो किशिदा, उनके साथ द्विपक्षीय वार्ता की तस्वीरें सामने आई। कुछ और देशों के साथ भी भारत द्विपक्षीय वार्ता कर सकता है, खास करके यूएई जो स्पेशल इन्विटीज है उनके साथ भी भारत की कोशिश ये है कि आने वाले वक्त में एक साथ मिलकर कैसे निवेश पर काम किया जाए, विकास पर काम किया जाए।
हम्म।
रक्षा सौदों को लेकर लगातार भारत की बात तमाम देशों से होती रही है, चाहे वो ब्रिटेन की बात की जाए, रशिया से। तो भारत की कोशिश ये भी कि इन देशों के साथ भी भारत खास करके ट्रेड के मुद्दे को लेकर बात करे। और हमने देखा भी कि किस तरह से भारत ने एक कॉरिडोर बनाने को लेकर यहाँ पर इस G-20 में फैसला लिया गया, उसको मंजूरी मिली है।
जी। हम्म।
इसे भी भारत की एक कूटनीतिक जीत के तौर पर देखा जा रहा है और चाइना की हार के तौर पर जो बीआरआई इनिशिएटिव था चाइना का, उससे इतर एक G-20 देश आपस में मिलकर मिडिल ईस्ट को, यूरोप को कनेक्ट करेंगे साउथ ईस्ट एशिया से।
हम्म।
और ग्लोबल साउथ की जो बात भारत लगातार करता रहा है, चाहे वो अफ्रीका को कल G-20 देशों में एक परमानेंट सदस्यता मिली है अफ्रीकन यूनियन को, ये तमाम कोशिशें ऐसी हैं जहां भारत सिर्फ अपनी बात नहीं कर, कर रहा है, बल्कि उन देशों की आवाज बनने की कोशिश भी भारत ने की है जिन देशों की अब तक सुनी नहीं जाती है।
जी। हम्म।
पिछले 15 से ज्यादा साल हो चुके हैं जब अफ्रीकन यूनियन की कोशिश थी कि उसे भी वैश्विक मंच पर सुना जाए, लेकिन वो कामयाबी मिल पाई है भारत की बदौलत। और भारत ने पहले ही दिन सबकी सहमति से अफ्रीकन यूनियन को सदस्यता दिलाई। और बाकी जितने भी देश है, देखिए स्पेशल इन्विटीज की अगर बात की जाए तो उसमें हमारा पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश भी है, जिसकी आजादी में हमने कितनी अहम भूमिका निभाई।
जी। बिल्कुल।
बांग्लादेश लिबरेशन वॉर में इंडिया अहम निर्णय निभाता है, निर्णायक भूमिका निभाता है। और शेख हसीना आज पहुंची हैं, उन्होंने भी बात की है प्रधानमंत्री के साथ, बापू को वो भी श्रद्धांजलि देंगी।
हम्म।
तो ऐसे तमाम पहलू हैं दीपिका, जहां भारत विकास की बात करता है, भारत एक सुरक्षित भविष्य की बात करता है, भारत सुरक्षित वातावरण, सुरक्षित पृथ्वी की बात भी करता है, और सिर्फ अपने हक के लिए नहीं बल्कि उन देशों के लिए भी जिन देशों की हक की आवाज अब तक नहीं सुनी जाती थी।
जी, विदेशी मेहमानों को ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। आयुष मेरे सहयोगी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। आयुष, मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही हो तो जरा बताइएगा कि अभी कितने विदेशी मेहमान वहां पर पहुंच चुके हैं? क्या सभी विदेशी मेहमान पहुंच चुके हैं या फिर अभी भी किसी का इंतजार बाकी है, जिस तरीके से आपने पहले बताया कि बाइडेन आना बाकी है?
जी बिल्कुल दीपिका, अब तक बाइडेन की तस्वीरें सामने नहीं है, बाकी सारे राष्ट्राध्यक्ष अब तक पहुंच चुके हैं।
जी।
joe biden वहां जैसे ही पहुंचेंगे तो ये उम्मीद की जा रही है कि उसी वक्त बापू को श्रद्धांजलि दी जाएगी। और जिस बात का जिक्र आपने किया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद बापू के बारे में, साबरमती आश्रम के बारे में, खादी के बारे में लगातार तमाम राष्ट्राध्यक्षों को बता रहे हैं।
जी।
जितने भी राष्ट्राध्यक्ष वहां पहुंचे हैं उनका खादी से, खादी के शॉल से स्वागत किया गया।
जी।
और एक कोशिश ये भी है कि भारत ही नहीं, भारतीयता का संदेश भी इन देशों तक पहुंचे जहां के राष्ट्राध्यक्ष यहां लौटे हैं, यहां पहुंचे हैं। कल की तस्वीरें भी याद करिए जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोणार्क टेम्पल के उस सूर्य चक्र के सामने, सूर्य व्हील के सामने, सन व्हील के सामने जब प्रधानमंत्री तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्षों का स्वागत कर रहे थे, चाहे वो rishi sunak की बात की जाए, joe biden की बात की जाए, उन देशों के राष्ट्राध्यक्षों को प्रधानमंत्री की तरफ से जानकारी भी दी गई कि कोणार्क सन टेम्पल की अहमियत क्या है।
हम्म।
उसके बाद हम देखते हैं जब Bharat Mandapam में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की तरफ से डिनर का आयोजन किया गया था, उस वक्त भी नालंदा विश्वविद्यालय की तस्वीर बैकग्राउंड में थी और प्रधानमंत्री ने वहां भी, चाहे joe biden की बात की जाए या rishi sunak की बात की जाए, तब भी प्रधानमंत्री ने उन तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्षों को उसकी अहमियत बताई कि किस तरह से एक रिच कल्चर इंडिया का था, किस तरह से आज से 1500 साल पहले भी भारत में इतने बड़े विश्वविद्यालय थे जहां लाखों की संख्या में स्टूडेंट थे और हजारों की संख्या में टीचर्स थे।
जी।
उस समय भी भारत में किस तरह से एस्ट्रोनॉमी से लेकर एस्ट्रोलॉजी की पढ़ाई हुआ करती थी, किस तरह से फिलोसफी की एजुकेशन उसी समय दिया जाता था और सिर्फ बुद्धिज्म ही नहीं बल्कि हिंदुज्म के साथ साथ बाकी जो रिलीजियस स्कूल्स थे उस समय इंडिया में, उनकी टीचिंग टीचिंग्स वहां होती थी। और कुछ उसी तरह की तस्वीर आज फिर सामने आई Rajghat से, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साबरमती का एक बैकग्राउंड था उसके सामने तमाम राष्ट्राध्यक्षों का स्वागत किया और उनको जानकारी दी गई कि किस तरह से महात्मा गांधी, जिनका सत्याग्रह, जिनका अहिंसा का रास्ता भारत को आजादी के मुहाने तक ले गया, और महात्मा गांधी का जो संदेश है, यहां पर आप तस्वीरों में भी देखेंगे दीपिका, लिखा हुआ है, मेरा जीवन ही मेरा संदेश है।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
किस तरह से चाहे वो ब्रिटेन की बात की जाए, साउथ अफ्रीका की बात की जाए, बापू जिन देशों में पहुंचे वहां से उन्होंने एक अलग लड़ाई लड़ी। चाहे रेसिज्म की बात की जाए, साउथ अफ्रीका में ब्लैक वर्सेस व्हाइट का वो दौर वहां चल रहा था, ब्रिटेन में भी भारतीयों के खिलाफ जो एक भेदभाव पूर्ण रवैया था उसको बदलने की कोशिश की और भारत में बतौर बैरिस्टर भी, और उसके बाद जब उन्होंने वकालत छोड़ दी लगभग, उस समय एक संत के रूप में, एक महात्मा के रूप में महात्मा गांधी ने भारत की आजादी में अपना अहम योगदान दिया और सिर्फ भारत को ही नहीं बल्कि दुनिया के तमाम बड़े लीडर्स को प्रभावित किया।
बिल्कुल।
Martin Luther King, Queen Elizabeth, Eisenhower जो उस समय के प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, वो खुद इसी Rajghat में बापू को नमन करने पहुंचे। क्वीन एलिजाबेथ यहाँ पहुंच चुकी हैं।
बिल्कुल।
हो ची मिन्ह वियतनाम के उस समय के लीडर थे, कम्युनिस्ट थे, लेकिन इसके बावजूद बापू की बातों से प्रभावित उन्होंने बापू को नमन किया, श्रद्धांजलि दी। और अल्बर्ट आइंस्टीन से लेकर नेल्सन मंडेला, भले ही बापू को नोबेल पीस पुरस्कार न मिला हो, लेकिन बापू के कदम चिन्हों पर चलने वाले तमाम ऐसे नेता रहे हैं, पॉलिटिकल लीडर्स रहे हैं जिनको दरअसल नोबेल पीस प्राइज मिला है।
हम्म।
चाहे नेल्सन मंडेला की बात की जाए, हमारे पड़ोसी मुल्क म्यांमार में जो हा सान सू की हैं, अभी हालांकि नजरबंद वो चल रही हैं, जो पूर्व राष्ट्राध्यक्ष वहां की रही हैं, उनको भी नोबेल पीस पुरस्कार मिला। तो ऐसे तमाम लोग रहे हैं जिनको बापू के कदम चिन्हों पर चलने की वजह से देश में, विदेशों में, उनके अपने मुल्क में एक प्रख्यात छवि मिली है, विख्यात तस्वीर दिखी है और भारत की कोशिश भी रही है।
बिल्कुल।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भी वैश्विक मंच पर पहुंचे, उन्होंने बापू का संदेश बताया, उन्होंने महात्मा बुद्ध का संदेश दिया और कहते भी है ना कि दुनिया ने भले ही दूसरे देशों को युद्ध दिया हो, लेकिन हमने बुद्ध और शांति का संदेश ही विश्व तक पहुंचाने की कोशिश की और उसी महा।
हम्म। बिल्कुल आयुष, और यही वजह है कि बापू का संदेश देश ही नहीं बल्कि विदेश तक भी फैला हुआ है, क्योंकि हिरोशिमा की अगर बात की जाए तो वहां पर बापू की प्रतिमा का अनावरण किया गया था। इससे पता चलता है कि अहिंसा के मार्ग पर वो चले और अहिंसा का संदेश पूरी दुनिया में उन्होंने दिया। लेकिन यहाँ पर आयुष एक बात और खास हो जाती है, क्योंकि ये खासियत है प्रधानमंत्री मोदी की, अपनी चीज को किस तरीके से प्रमोट करना है और साथ ही साथ कैसे वैश्विक मंच पर ले जाना है, वो बेहद अहम हो जाता है। आयुष, आपसे चर्चा जारी रहेगी, लेकिन तस्वीरें सामने आ रही है joe biden पहुंच चुके हैं rajghat, ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। देखिए, बापू को नमन करने के बाद यहां से सभी विदेशी मेहमान रवाना होंगे अब से थोड़ी देर में, लेकिन joe biden का इंतजार भी कहीं ना कहीं किया जा रहा था। यहां पर आप देख रहे हैं सीधी तस्वीर, वर्ल्ड लीडर्स का rajghat पहुंचने का सिलसिला लगातार जारी है और आपके सामने ये तस्वीर, जो मेहमान हैं वो पहुंच चुके हैं, प्रधानमंत्री ने सभी को रिसीव किया और फिलहाल joe biden भी पहुंच चुके हैं, क्योंकि आपसे थोड़ी देर पहले आयुष और हम चर्चा ही कर रहे थे कि सभी पहुंच चुके हैं, सभी का स्वागत हो चुका है, सभी को प्रधानमंत्री ने रिसीव कर लिया है, लेकिन बारी joe biden की, बाकी सिर्फ joe biden रह गए थे, वो भी लीजिए पहुंच चुके हैं। और अब यहां पर श्रद्धांजलि की शुरुआत, क्योंकि आपसे थोड़ी देर में सभी विदेशी मेहमान जो कि श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे महात्मा गांधी को, राष्ट्रपिता को, और उनका जो संदेश है अहिंसा के पथ पर चलना पूरी दुनिया में फैला हुआ है। कई देश के दिग्गज नेता जिनसे प्रभावित भी हैं, joe biden वो भी पहुंच चुके हैं। और देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले से वहां पर मौजूद और एक बार फिर से दोनों ही दिग्गज नेताओं की ये मुलाकात बेहद खास। हालांकि द्विपक्षीय वार्ता joe biden के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हो चुकी है, क्योंकि दिल्ली से सीधे तस्वीर आपके सामने है। देखिए, बापू को नमन, बापू को श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद सभी लीडर्स Bharat Mandapam के लीडर्स लाउंज पहुंचेंगे और फिर उसके बाद Bharat Mandapam के मेन सेंटर ये सभी पहुंच जाएंगे। पौधारोपण का कार्यक्रम भी है, पौधा रोपा जाएगा और उस कार्यक्रम में भी सभी विदेशी मेहमान हिस्सा लेने वाले हैं। वन फ्यूचर पर तीसरा और आखिरी सेशन होगा आज। और देखिए, जिस तरीके से इससे पहले जो विदेशी मेहमान पहुंचे थे, प्रधानमंत्री ने उनको रिसीव किया था, उनका स्वागत किया था, उनके साथ एक छोटी चर्चा भी हुई थी। यहां पर भी joe biden के साथ प्रधानमंत्री चर्चा करें, ये चर्चा नहीं बल्कि ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी joe biden को rajghat के विषय में बता रहे हैं, बापू के संदेश के विषय में, साथ ही साथ अन्य जानकारी भी दी जा रही है। हालांकि पूरी दुनिया वाकिफ है बापू के अहिंसा संदेश से, किस तरह से उन्होंने देश की आजादी के लिए आंदोलन किए और किस तरीके से उस संदेश को पूरी दुनिया तक पहुंचाया। और यही वजह है कि देश ही नहीं बल्कि विदेश के भी लीडर्स बापू को नमन करते हैं, उनके संदेश से प्रभावित होते हैं। और यहां से देखिए joe biden पहुंच चुके हैं, रिसीव प्रधानमंत्री ने कर लिया है और ये Rajghat की तस्वीर आपके सामने, क्योंकि कोई भी मौका होता है तो बापू के नमन के साथ, बापू को श्रद्धांजलि अर्पित करने के साथ उसकी शुरुआत होती है, क्योंकि बात जब देश की आती है तो राष्ट्रपिता का नाम सबसे ऊपर रहता है। और देखिए लगातार ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। आयुष मेरे सहयोगी हमारे साथ लगातार जुड़े हैं। आयुष, क्योंकि इससे पहले हम चर्चा कर रहे थे, क्योंकि सभी तो विदेशी मेहमान पहुंच चुके हैं लेकिन बाइडेन का इंतजार था, वो भी पहुंच चुके हैं, तो अब श्रद्धांजलि की शुरुआत यहां से।
बिल्कुल दीपिका, सिर्फ इंतजार किया जा रहा था कि राष्ट्रपति बाइडेन यहाँ कब पहुंचेंगे और पोटस के पहुंचते ही अब उम्मीद की जा रही है कि कुछ ही दो से तीन मिनट के बाद ही दरअसल श्रद्धांजलि का ये पूरा कार्यक्रम शुरू हो जाएगा। तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष बापू को बारी बारी से श्रद्धांजलि देंगे, उनको नमन करेंगे।
जी।
अमर जवान ज्योति की तस्वीरें आ रही हैं और बाइडेन को खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शॉल उड़ाकर उनका स्वागत किया, उनको बताया साबरमती आश्रम के बारे में, महात्मा गांधी के संघर्षों के बारे में बताया और महात्मा गांधी का संदेश क्या है विश्व के लिए, विश्व शांति के लिए, उसका जिक्र यहाँ पर किया गया है।
हम्म।
इसके बाद बापू को श्रद्धांजलि देंगे तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष और फिर जैसा कि आप खुद जिक्र भी कर रही थी कि Bharat Mandapam के लीडर्स लाउंज पहुंचकर वन फ्यूचर पर चर्चा की जानी है, लेकिन इंतजार किया जा रहा है कि आ, कब से ये पूरा जो प्रोसेस है एक तरह से कार्यक्रम शुरू हो श्रद्धांजलि देने का।
हम्म। जी। बिल्कुल।
उसके बाद हालांकि एक भजन का भी छोटा सा कार्यक्रम यहाँ पर था जहां तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष बापू के भजन सुनने वाले थे, लेकिन अब चूंकि थोड़े से लेट पहुंचे हैं पोटस, किसी वजह से मीटिंग या कोई रीजन हो सकता है इसके पीछे, सिक्योरिटी रीजंस भी हो सकते हैं, लेकिन पहले श्रद्धांजलि का कार्यक्रम होगा, भजन वाला कार्यक्रम देखना होगा कि क्या वो टाइम जो है वो मिल पाता है या नहीं।
हम्म। जी। जी।
इसके बाद सीधे तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष जो हैं वो पहुंचेंगे Bharat Mandapam में।
जी।
और ये भी देखना होगा कि इस समय Rajghat में दुनिया की पचासी फीसद अर्थव्यवस्था को लीड करने वाले तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष हैं, दुनिया की पचहत्तर फीसद आबादी को लीड करने वाले, पचहत्तर फीसद आबादी से जुड़े हुए फैसले लेने वाले राष्ट्राध्यक्ष मौजूद हैं, चाहे वो यूरोपियन यूनियन की अध्यक्ष की बात की जाए, चीफ की बात की जाए, पोटस खुद यहाँ पर मौजूद हैं, ब्रिटेन के पीएम मौजूद हैं, नीदरलैंड के पीएम मौजूद है, अर्जेंटीना, मैक्सिको, तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्ष। इससे समझा जा सकता है कि आज और कल जो गुजरा हुआ दिन है, ये दोनों दिन भारत के लिए कितने अहम है और इक्कीसवीं सदी का ये सबसे बड़ा इवेंट अभी तक का भारत में है, इसे कहने में कोई गुरेज नहीं होगा दीपिका। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम देशों का स्वागत किया, जिसका आप जिक्र खुद भी कर रही थी।
जी।
कि प्रधानमंत्री खुद ही कोशिश करते हैं कि भारतीयता की एक ब्रांडिंग बनी रहे पूरे विश्व में। देखिए वो उस शॉल उड़ाकर स्वागत करते हैं जो खादी की कोशिश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री बनने के बाद की थी कि खादी को एक रीब्रांड किया जा सके।
बिल्कुल।
उन्होंने खुद खादी को अपनाया, तमाम लोगों से अपील की कि खादी की चीजों को पहने ताकि जो हमारी खादी ग्राम उद्योग है उसको आगे बढ़ाया जा सके।
हम्म।
हमने देखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब विदेशी दौरों पर जाते हैं तब भी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट से जुड़े हुए तोहफे वो उन देशों के राष्ट्र अध्यक्षों को या वहां के डेलीगेट्स को सौंपते हैं, तोहफे देते हैं।
बिल्कुल।
चाहे वो पोटस की बात की जाए जो उनकी वाइफ जिल बाइडेन है, उनको भी भारत के तमाम अलग अलग इलाकों से बने हुए प्रोडक्ट्स भेंट किए गए थे।